है और अब तो ये मान लीजिए कि मैं तो बड़ा सरप्राइज होऊंगा अगर ये टीम टाइटल नहीं जीतेगी तो, क्योंकि जिस तरह का क्रिकेट इन्होंने खेला है और जैसा कॉम्बिनेशन इनके पास है, भाई कमाल का कॉम्बिनेशन इनके पास, बैटिंग अच्छी है, ऑलराउंडर्स अच्छे हैं, बॉलिंग अच्छी है, इनके पास तो हर एक खिलाड़ी अंकित ऐसा लगता है मैच विनर जो सिंगल हैंडली मैच जिता सकता है।
हम्म
अब इस मैच में हुआ ये था कि लखनऊ ने टॉस जीता था और हमें उम्मीद ये थी कि एलएसजी हो सकता है पहले बैटिंग ही कर ले, क्योंकि यहाँ पर उस तरीके से रन चेज आसानी से होते नहीं है। और आज भी हमने देखा कि केकेआर जिस तरीके से फंसी है, कुल मिलाकर 235 बनाए हैं केकेआर ने पहले बैटिंग करते हुए, इसमें फिल सॉल्ट और सुनील नारायण एक बार फिर से बड़ी जबरदस्त बैटिंग करते हुए दोनों बल्लेबाज नजर आए और पहला विकेट 61 पर गिरा, यानी कि पहले चार ओवर में उन्होंने 60 प्लस रन बना दिए थे, उसमें 32 बनाए 14 बॉल्स में फिल सॉल्ट ने और सुनील नारायण ने वो एक एंड ऐसे बैटिंग करते रहना, एक के बाद एक चौका छक्का 81 बना गए सिर्फ 39 बॉल में। अब बताइए सुनील नारायण के आगे जो अंकिता बोलती है, बोलना है प्लीज आप जिसे कहते हो,
हम्म। देखिए सुनील नरेन के आगे कोई कुछ बोल सकता है क्या? तो आज सुनील नरेन की वो तूफानी बल्लेबाजी नजर आई, हालांकि गेंदबाजी में भी एक विकेट उनके आ, नाम आया है।
बिल्कुल क्या बोल जी। हम्म
लेकिन जब बात आती है श्रेयस अय्यर की, चलिए देखिए कप्तानी यहाँ पर I think अच्छी हुई है, लेकिन लेकिन बल्लेबाजी थोड़ी सी निराश की है यहाँ पर अय्यर की। लेकिन सुनील नरेन क्या गजब के फॉर्म में नजर आए, हर एक बार दिल मांगे मोर और हर बार ये खुश करते फैंस को, और इस बार भी उन्होंने वही किया।
ये हम्म
एटी रन के शानदार पारी, स्ट्राइक रेट दो सौ के पार करा है और छह चौके। उन्होंने कहा नहीं भैया मेहमान नवाजी होनी चाहिए, केकेआर की टीम आई है यहाँ पर और सात छक्के लगाए इन्होंने, गजब की फॉर्म में नजर आए। angkrish raghuvanshi, अब देखिए इस बल्लेबाज पर लगातार सवाल उठ रहे थे कि फॉर्म अच्छी नहीं है, हालांकि उतनी अच्छी फॉर्म नहीं है लेकिन फिर भी योगदान दिया इन्होंने, छोटे छोटे योगदान से ही आप मैच को जीतने।
बिल्कुल हम्म
तो I think आज अंगकृष ने भी यहाँ पर निराश नहीं किया। लेकिन ये देखिए अर्शिन कुलकर्णी नौ रन सात बॉल दो चौके लगाए, लग रहा था कि फॉर्म में आ चुके लेकिन फिर आउट हो जाते।
हम्म एलएस बिल्कुल
तो I think आज कोलैप्स करी है यहाँ पर लखनऊ की बल्लेबाजी, कोई भी बल्लेबाज I think Stoinis के अलावा कोई चला नहीं है मोनू।
बिल्कुल कोई चला ही नहीं। और देखिए स्टोनिस भी 36 बनाए 21 बॉल्स में, जिसने भी ठीक ठाक बैटिंग की, लेकिन भाई kl राहुल के लिए कंसर्न हो गया इस टीम को टॉप फोर में जाना, क्योंकि आज देखिए सीएसके ने भी मुकाबला जीता है, तो ऐसे में अगर एलएसजी को टॉप फोर में जाना है तो अपने सारे मुकाबले जीतने होंगे आने वाले मैचेस में। अब kl राहुल को स्टार्ट अच्छा मिल गया था, उसके बाद वो कैपिटलाइज क्यों नहीं कर पाए पता नहीं, और 21 से 25 ये तो जस्टिफाई नहीं करता इस बैट्समैन के साथ, क्योंकि kl राहुल को हम जानते हैं कि जिस तरह की बैटिंग वो करते हैं, अटैक क्रिकेट वो खेलते हैं, और ये पहले से ही पता था हमें दोस्तों, जैसे ही मैच स्टार्ट हुआ था हमने इनफैक्ट बताया भी था अंकिता ये कि भाई केकेआर का जो मजबूत पक्ष है उनकी है बैटिंग, और बैटिंग वर्सेस एलएसजी की बॉलिंग, ये कंपटीशन होगा।
हम्म हम्म
अब उसे पहले ही पता चल गया था 235 बना दी, बताइए वहां तक पहुंचने में तो कहते हैं ना चने चबाने पड़ेंगे।
अब जब बिल्कुल, अब देखिए आईपीएल इतिहास में जब इकाना स्टेडियम में इतने बड़े रन्स बने तो चेज करना कर पाना मुश्किल था, और जब सामने ऐसे धुरंधर बल्लेबाज हो केकेआर की तरफ से, तो भाई तब तो आप सपने ही देखिए कि जीत जाएंगे, लेकिन एक कोशिश होनी चाहिए वहां पर रन रेट बेहतर करने के लिए।
हम्म
I think यहाँ पर लखनऊ के लिए देखिए जैसे जैसे आईपीएल के मैचेस आगे बढ़ते जा रहे हैं, मोनू रोमांचक मुकाबला होता जा रहा है और प्लेऑफ की रेस जो है ना, हमने आज ही देखिए दो मैचेस हुए वहां पर भी चेन्नई जीत गई और नंबर पांच से नंबर तीन पर आ गई।
बिल्कुल।
अब लखनऊ इस हार के बाद नंबर पांच पर आ गई है, तो उनके लिए खतरे की घंटी भी बच चुकी है, क्योंकि पीछे जो है वो आपके आरसीबी भी आ रही है धीरे धीरे नंबर सात पर आ गई है।
हम्म।
तो यहाँ से कहीं ना कहीं मैच जो है वो थोड़ा सा इंटरेस्टिंग भी होता जा रहा है। और आरआर की टीम आ, हमने देखा है कि जितने भी मैचेस हुए जीतती नजर आई, दो मैचेस I think हारी है, उसके अलावा जितने भी मैचेस हुए जीती है और रन रेट कम था I think, इसलिए वो नंबर दो पर आ गई है। पॉइंट्स दोनों टीमों के इक्वल हैं, सोलह सोलह पॉइंट्स केकेआर के पास भी और आरआर के पास भी, लेकिन कहीं ना कहीं नेट रन रेट थोड़ा सा बेहतर नजर आया केकेआर की टीम का। और बाजीगर कहते हैं इन्हें,
बिल्कुल बाजीगर कहते हैं, और इनफैक्ट शाहरुख खान की मूवी भी बाजीगर, और शाहरुख खान ही इसके ओनर है केकेआर के, और बड़े खुश होंगे आज तो इनफैक्ट, क्योंकि एक तरफा जीत अट्ठानवे रनों से।
बिल्कुल
अब अट्ठानवे रनों की जीत वो नेट नेट में भी मैटर करता है। आज देखिए नंबर वन चले गई ये टीम, और अब केकेआर केकेआर ने आरआर को पीछे छोड़ दिया।
बिल्कुल हम्म
बताइए, आरआर की वो टीम थी जो सिर्फ एक ही मुकाबला हारी इस सीजन में, लेकिन केकेआर ने बड़ा शानदार दो केकेआर आरआर की टीम, हाँ दो मैच हारी है।
नहीं नहीं दो मुकाबले हारी है, नहीं नहीं आरआर की टीम।
लेकिन भाई जो केकेआर की टीम का जो हम कहते हैं ना कि इनके पास क्या है, इनके पास टी ट्वेंटी खेलने का सही फॉर्मूला है, इनके पास राइट कॉम्बिनेशन है और खेलने का तरीका आप देखिए, इनकी जो सबसे बड़ी ताकत में हम बार बार कह रहे हैं सुनील नारायण और फिल सॉल्ट, वही आज दिखी है।
और देखिए दिक्कतें I think KKR के पास ये नहीं है ना कि उनका ऑलराउंडर जो है वो चल रहा है, चाहे वो आंद्रे रसल की बात हो या फिर सुनील नरेन, हर एक मैच में कंट्रीब्यूट कर देते हैं।
हम्म हम्म
अगर थोड़े से रन ऊपर से बन जाते हैं मोनू, तो बाकी के बैट्समैन के लिए थोड़ा सा ईजी हो जाता है।
कंट्रीब्यूट कर रहे, बिल्कुल। हम्म
और आज वही टीम के लिए फिल सॉल्ट ने भी किया है, चौदह बॉल पे उन्होंने बत्तीस रन की अच्छी पारी खेली। I think वो कॉन्ट्रीब्यूट थोड़ा सा था, लेकिन फिर भी वो अच्छी पारी रही है टीम के लिए, और यही योगदान जो होता है वो टीम को थोड़ा सा आगे बढ़ाता है।
इनफैक्ट यही तो चाहिए, यही तो चाहिए जो ये बैटिंग कर रहे हैं।
बिल्कुल
अब फिफ्टी में ट्वेंटी थ्री अय्यर ने बनाए, और अगर इस मैच में देखा जाए दोस्तों दो सौ पैंतीस बनाए थे, उसमें नारायण ने इक्यासी बनाए थे, सॉल्ट ने बत्तीस बनाए थे, बत्तीस angkrish raghuvanshi ने बनाए थे, और रसल का आज बल्ला नहीं चला था, लेकिन जो रसल वाला काम है वो रमनदीप सिंह ने कर दिया था। रमनदीप सिंह ने सिर्फ पच्चीस, सिर्फ छह गेंदों पर पच्चीस बना दिए। वो पच्चीस रन बड़े इंपॉर्टेंट थे, और वो जो इनिंग को फिनिश किया तब जाकर दो सौ पैंतीस पहुंचा।
हम्म
लेकिन जब जवाब आया वो सही नहीं आया यार एलएसजी की टीम का, क्योंकि एलएसजी की टीम की अगर देखें kl राहुल पच्चीस बना सके, अर्शिन कुलकर्णी जिसकी हम दिखा भी रहे थे ग्राफिक्स के जरिए, उन्होंने सिर्फ नौ रन बनाए सात गेंदों पर। अब दीपक हुडा, अब दीपक हुडा पांच ही बना पाए आज भी। ये इस टीम के लिए बोझ बनते जा रहे हैं, इस टीम के लिए कुछ करना होगा, चेंजेस करने होंगे, क्योंकि दीपक हुडा के बैट से रन आ नहीं रही दोस्तों।
बिल्कुल।
निकोलस पूरन, अब पूरन को पता नहीं क्या हो गया है, पिछले दो तीन मुकाबले से वो रन ही नहीं बना रहे हैं। आज भी दस बनाए सिर्फ आठ गेंदों पर। आयुष बदौनी वो नहीं रन बना पाए, पंद्रह रन बनाए। एस्टन टर्नर वो सोलह बना पाए। कुणाल पांड्या का बल्ला बिल्कुल शांत हो चुका है, उन्होंने पांच बनाए। तो ऐसे काम चलता नहीं है दोस्तों, क्योंकि जब आप दो के आसपास चेज करते हैं अंकिता, उसमें एक बड़ी पारी चाहिए।
हम्म बिल्कुल 50 तक नहीं आए और मार्कस स्टोइनिस की।
आज तो 50 तक नहीं आई है किसी बैट्समैन की, 36 आई थिंक हाईएस्ट है मार्कस स्टोनिस का।
तो चीजें वही है ना कि आप पिच भी तो ऐसी है, इकाना स्टेडियम की पिच भी थोड़ी सी अलग होती है, तो आपको जब इतने बड़े रन चेज वहां पर मिल गए हैं तो थोड़ा पेशेंस के साथ खेलना चाहिए।
जी बिल्कुल।
और जब हम देखते हैं कि बाकी के जो बैट्समैन आउट हो जाते हैं, टॉप ऑर्डर आपका कोलैप्स हो जाता है, तो बाकी की टीमें आपको पता है कि चलिए स्टोइनिस है एक तरफ से है, लेकिन उसके अलावा कोई भी ऐसा खिलाड़ी आज वो अप्रोच के साथ नजर नहीं आया कि पारी को थोड़ा सा आगे तक ले जाए।
हम्म
और देखिए यहीं से चीजें क्लियर हो रही हैं मोनू की आपकी टीम में वो लूप होल्स नजर आ रहे हैं जो आपकी टॉप ऑर्डर रही है ना। क्विंटन डिकॉक को हमने देखा है कि उनका बल्ला नहीं चल रहा है, उसके अलावा जब यहाँ पर चेंजेस हो रहे हैं वहां पर भी किसी भी खिलाड़ी का एक हम कहते हैं ना कि एक पारी जो है वो अच्छी पारी नहीं आ रही है, तो कहीं ना कहीं टीम कोलैप्स हो रही है।
हम्म
और यही प्लस पॉइंट आरआर के पास है, केकेआर के पास है, हैदराबाद के पास है कि उनका टॉप ऑर्डर मजबूत है।
बिल्कुल टॉप ऑर्डर मजबूत है और शायद यही आप हार और जीत का डिफरेंस बनता है। लेकिन दोस्तों जब दो टीमें आपस में भिड़ती हैं, भाई एक तो हारती है ऑब्वियस सी बात है, लेकिन एक जीतती भी है। लेकिन बस मुझे ये कसक है कि अगर एलएसजी थोड़ा फाइट बैक करके दिखाता, भाई 98 से नहीं आ रहा, कम से कम आप 28 से 30 से 35 से हारते तो लगता कि यार चलो क्लोज तो गए कम से कम गेम के।
बिल्कुल
यहाँ पर तो पूरी तरीके से सरेंडर ही कर दिया एलएसजी की बैटिंग ने। आ, ये थोड़ा सा कहीं ना कहीं सोचना होगा। हालांकि ये हम कहते हैं वेकअप कॉल भी हो सकता है एलएसजी की टीम के लिए, बट एलएसजी का बड़ा मुश्किल लग रहा है अंकिता मुझे अब गणित, क्योंकि यहाँ पर उनके जो मैचेस हैं अपकमिंग वो भी बड़ी बड़ी टीमों के साथ हैं, तो ऐसे में kl राहुल के लिए कंसर्न तो बन गया।
बिल्कुल, देखिए अभी नंबर तीन पर थी, आज ही देखिए सिनेरियो पूरा चेंज हो गया।
हम्म
यहाँ पर अगर पंजाब की टीम जीतती तो आई थिंक LSG की टीम वहीं पर रहती, कोई बड़े चेंजेस नहीं होते। लेकिन देखिए सीएसके ने बाजी मारी और सीएसके ने नंबर तीन पर अपनी जगह बना ली और खतरे की घंटी बाकी टीमों के लिए भी हो चुकी है, क्योंकि हैदराबाद का भी मैच कल है, वहां से भी अगर हैदराबाद हारती है तो आई थिंक थोड़ी सी नीचे आ जाएगी, तब थोड़े से चांसेस हो सकते हैं कि थोड़े से सिनेरियो बदले। लेकिन फिर भी यहाँ पर हर टीम को अपना बेस्ट देना होगा, जैसे कि आज केकेआर ने कराया। और केकेआर की टीम वो टीम है मोनू जहां पर गौतम गंभीर जैसे मेंटोर है, दो बार वो अपनी कैप्टनसी में जीत दिला पाए और कई सारे संयोग भी इस आईपीएल सीजन में बन रहे हैं कि केकेआर के चैंपियन बनने के।
टीम को चैंपियन बना गए। हम्म वो भी आपसे पूछेंगे, संयोग बड़े जबरदस्त हैं, अंकित आपको थोड़ी देर बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपने कहा बेस्ट।
हम्म
अब एक खिलाड़ी ऐसे भी जिन्होंने पूरा बेस्ट दिया अपना 100% क्या 200% दिया है, और हमारा खास सेगमेंट है भाई Okinawa effective player of the match कौन है आज के मुकाबले में, क्योंकि जो ओकिनावा की स्कूटी है वो माइलेज तो शानदार देती देती है, खासकर कॉस्ट इफेक्टिव भी है, तो ऐसा इफेक्टिव परफॉर्मेंस दिया है इस खिलाड़ी ने, देख लीजिए ये है वो खिलाड़ी आपके सामने।
हम्म हम्म
चैंपियंस की जंग आईपीएल 2024 में Okinawa effective player of the match आज के हैं Sunil Narine, one and only one भाई, और रन भी बनाई 81।
आज I think जो ऑडियंस भी है ना उन्होंने भी गेस करा होगा कि आज यही खिलाड़ी होगा, क्योंकि बल्ले के साथ साथ एक विकेट भी आया इनके खाते में, तो स्ट्राइक रेट 200 के पार का रही है का रहा है।
बिल्कुल
और जब यहाँ पर उन्होंने कहा नहीं भैया लखनऊ में आए हैं तो आज हम तहजीब दिखाएंगे उनको, पहले आप पहले आप, तो उन्होंने कहा कि नहीं भैया चौके छक्के छोड़िए, चौके से ज्यादा हम छक्के लगाएंगे।
इन्होंने बोला होगा ना कि
तो सात छक्के इनके बैट से देखने को मिले, छह चौके भी और इक्यासी रनों की वो शानदार पारी।
दिल जीत रहा है ये बल्लेबाज और I think KKR के लिए तुरुप का इक्का भी है ये खिलाड़ी।
बिल्कुल, और जिस तरह की बैटिंग की और जब आउट होकर गए होंगे तो इन्होंने बोला होगा वहां पर डगआउट में कि मुस्कुराइए आप लखनऊ में हैं, क्योंकि जिस तरह जैसी उन्होंने बैटिंग की है।
हाँ बिल्कुल, हाँ,
भाई जब लखनऊ में मैच हो तो फिर अलग ही जोश नजर आता है फैंस का, अदब के साथ इनफैक्ट।
अदब के साथ मुस्कुराइए।
लेकिन उम्मीद तो ये लेकर आए थे एलएसजी के फैंस की आज एलएसजी जीतेगी, लेकिन आज तो बहुत बुरी तरीके से हारी।
देखिए आज दो मैच हुए मोनू, जहां पर होम ग्राउंड में दोनों टीम हारी है अपने, एक पंजाब की टीम हार गई, एक लखनऊ की टीम हार गई।
हाँ हम्म हाँ, एक पंजाब की टीम हारी और एक एलएसजी की टीम हारी। लेकिन एक बात माननी पड़ेगी, भले हार जीत अलग चीज है, लेकिन जो फैंस का जोश है वो अलग ही नजर आता है।
हम्म
जो हमारा खास सेगमेंट भी है दोस्तों, Okinawa colourful moment of the match क्या क्या रहे हैं आज के, क्योंकि जो ओकिनावा की स्कूटी है वो सात से आठ कलर में आती है, अलग अलग रंगों में आप ट्राई कर सकते हैं वैसे।
हम्म
और वैसे ही कुछ फैंस आए थे आज झंडे लेकर, कोई केएल राहुल का सपोर्टर था।
कलरफुल मोमेंट्स, बिल्कुल।
तो भाई अगर आपने कुछ झलकियां मिस कर दी हो ना LSG vs KKR मुकाबले में, तो वो हम आपको दिखाते हैं। देखिए कुछ, ये देखिए यहाँ पे फैंस, भाई इकाना का स्टेडियम है, वहां पर तो फैंस आते ही हैं और हर बार ये सोचते हैं कि मैदान है इकाना, हम्म
और कुछ अलग उसके साथ आते हैं ना, मतलब एक पोस्टर भी लेकर आते हैं जहां पर फैंस केकेआर के भी होते हैं और शाहरुख खान के भी बहुत सारे फैंस होते हैं।
पोस्टर लेके आते हैं देखिए। हम्म जी हम्म
तो ये फैंस की झलकियां हैं जहां पर हर एक फैंस यही चाहता है कि उनकी टीम जीते। हालांकि लखनऊ की टीम हार गई है, लेकिन फिर भी उम्मीदें नहीं छोड़नी चाहिए। जैसे आरसीबी के फैंस जो है उम्मीद नहीं छोड़ती है, तो वैसे फैंस को उम्मीदें नहीं छोड़नी चाहिए।
हम्म।
और मैच में हार जीत तो होती है, लेकिन वही चीज है ना, बड़े मार्जिन से आप मैच को।